हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto Edge 40 Neo Android mobile phone में आप अपनी डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना रिकवर कैसे कर सकते हैं। आज के इस video में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे video को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या video को रिकवर ना आप दो तरीकों से कर सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या video को रिकवर कर सकते हैं, और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं किसी भी फोटो या video को रिकवर करने के लिए, ठीक है। लेकिन आज के इस video में बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या video को रिकवर कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे video को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है ना सबसे पहले तो मैं अपने फोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। फोन की गैलरी को मैंने ओपन कर दिया है। अब देखिए यहाँ पर ना ये वाला फोटो है सबसे ऊपर, ठीक है। ये वाला फोटो आप ध्यान से देख लीजिए, मैं इसे बड़ा करके दिखा दे रहा हूँ। इस फोटो को पहले मैं डिलीट करूंगा, इसके बाद मैं आपको इस फोटो को रिकवर करके दिखाऊंगा, ठीक है ना। तो देखिए इस फोटो को पहले तो मैं यहाँ से जो है इसे डिलीट कर देता हूँ इस तरीके से। ये फोटो डिलीट हो चुका है, ठीक है। अब देखिए इस फोटो को रिकवर करने के लिए आपको करना क्या है कि आपके जो फोन की गैलरी में ना ये नीचे की साइड चौथे नंबर पे लाइब्रेरी का ऑप्शन होता है, लाइब्रेरी पे आपको टैप करना है, ठीक है। आपका ये वाला पेज आ जाएगा इस तरीके से। इसमें देखिए ऊपर की साइड चौथे नंबर पे ट्रैश का ऑप्शन है, ट्रैश पे आपको टैप करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ना ये ट्रैश का पेज आता है, यानी कि एक तरीके से ये डिलीट वाला पेज होता है ट्रैश का, ठीक है ना। आप जितनी भी फोटो या video आप डिलीट करते हैं अपने फोन की गैलरी में, वो सारी की सारी यहाँ पे इकट्ठी हो जाती है, जमा हो जाती है, ठीक है ना। तो देखिए जो फोटो मैंने डिलीट किया था यहाँ पर ये दिखाई दे रही है, ठीक है ना। तो इस फोटो को रिकवर करने के लिए आपको करना क्या है, देखिए अगर इस फोटो को बड़ा कर लेंगे तो इसे आप रिस्टोर का नीचे की साइड ये ऑप्शन है, रिस्टोर पे टैप करेंगे तो इससे आपका ये फोटो रिकवर हो जाएगा। एक दूसरा तरीका होता है, देखिए अगर आप इस फोटो को उंगली से दबा के रखेंगे ना, एक राइट क्लिक लगता है, तो इसी तरीके से आप जो है और भी मल्टीपल फोटोज को एक बार में सिलेक्ट करके आप काफी सारी फोटो एक बार में रिकवर कर सकते हैं अपने फोन की गैलरी में, ठीक है ना। तो दोस्तों आपको करना क्या है, देखिए राइट राइट टिक लगा लेंगे तो इसके बाद आपको जो है इसे रिस्टोर पर टैप करना है, तो आपका एक और पेज आएगा रिस्टोर का, इसे टैप करना है, तो आपकी जो फोटो होगी ना ये रिकवर हो जाएगी, आपकी फोन की गैलरी में वापस चली जाएगी, ठीक है। हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पर ये देखिए फोटो जो है हमारा ये वापस रिकवर हो चुका है, आप देख सकते हैं, ठीक है ना। ये इस तरीके से आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही डिलीट हो चुकी फोटो या video को आप रिकवर कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी एक लिमिट होती है, ठीक है ना, कि आप कितने दिनों में जो है उसे रिकवर कर पाते हैं डिलीट करने के बाद, ठीक है ना। इसमें लिमिट कितने दिन की होती है रिकवर करने की, ये मैं आपको समझाता हूँ। देखिए दोस्तों, हमें जो है ना इसे जो है ट्रैश वाले पेज में जाना है, ठीक है। ये ट्रैश वाले पेज में जाना है और इसमें देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि item will be permanently deleted after sixty days in trash, ठीक है। यानी कि अगर आप जिस डेट को अगर आप कोई भी फोटो या video आप डिलीट करेंगे ना, उस डेट से लेके आने वाले साठ दिन तक जो है आपकी यहाँ पे इस ट्रैश वाले पेज में वो डिलीट हो चुकी फोटो यहाँ पे पड़ी रहेगी, ठीक है। अगर आपने साठ दिन के अंदर रिकवर कर लिया तो ठीक है, अदरवाइज साठ दिन के बाद जो है ना ऑटोमेटिक परमानेंट यहाँ से भी डिलीट हो जाएगी ट्रैश वाले पेज से, ठीक है ना। यानी कि आपके पास लगभग दो महीने का टाइम होगा, साठ दिन लगभग दो महीने होते हैं, ठीक है ना। यानी कि आप साठ दिनों के अंदर आप रिकवर यहाँ से कर सकते हैं, साठ दिन बाद जो है ऑटोमेटिक यहाँ से परमानेंट डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि आपके फ़ोन में लिमिट कितने दिन की होती है। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है अपने फ़ोन में डिलीट हो चुकी फोटो या video को आप रिकवर कर सकते हैं, ठीक है ना।